साथ्यों महारास्ट्रा ने लंबे समय तक राजनिति का स्थिर्था का दौर देखा है और आज मुझे कुछ कहने से पहले और मैं जो बोलूँगा कोई अपने व्यक्तिज़त सर पे न ले ले टोपी लेकर हमारी यहां कहते हैं कि कुछ भटकती आत्माय होती है जिनकी इच्छाएं पूरी नहीं होती जिनके सपने अधूरे रह जाते हैं वो आत्माय भटकती रहती है और फिर खुद का नहीं हुआ तो औरों का भी बिगार एक में उनको मैजा आता है हमारा महरास्ट भी ऐसी भटकती आत्माओं का शिकार हो चुका है आज से 45 साल पहले यहां के एक बड़े नेता ने अपनी महत्वा कांख्छा के लिए इस खेल की शुरुवात की है और तब से महरास्ट एक अस्थिर्ता के दौर में चला गया और कई मुख्यमंत्री अपना कारकाल भी पुरा नहीं कर पाएं कि यह विपक्ष को ही अस्तिर नहीं करते हैं यह आत्मा कुछ भी कर देती है वो अपनी पार्टी में भी ऐसा ही करते है और यह आत्मा ऐसा करती है परिवार में भी कर देती है 1995 में जब बीजेपी सिमसेना की सरकार आई तो भी आत्मा उस सरकार को अस्तिर करने के काम में लग गई और 29 में 19 में उन्होंने जना देश को ही इतना बड़ा अपमान किया वो महराश्य की जनता बली बाती जानती है और आज सिर्ब महराश्य को अर्थिर करना ही आत्मा को संतोज नहीं होता है देश में अस्तिरता पादा कर देका खेल चल रहा है आज भारत को ऐसी बटक्ती आत्माओं से बचा करके देश में श्थीर मजबूत सरकार के तरफ आगे बढ़ना बहुत जरूरी है दोस्तों और मैं तो चाहूंगा महराश्य में जो ए महायूती है हमारी वो मजबूती के साथ ऐसे आगे बढ़े ऐसे आगे बढ़े कि पिछले पतिस तीस साल की जो कमिया रही है वो सारी कमिया पूर करके दिख्सित भारत के सपने को ड्राइविंग एंजिन लेने का काम करे शिंदे जी देवेंद्र जी और अजीच जी के नेत्रुतों में साथियों बीजेपी एंडिये सरकार महराष्ट्र को विकास के नई उचाही पर ले जाने के लिए काम कर रही है कर रही है